सब्सक्राइब करिए Shree Homoeo यूट्यूब चैनल और बेल आइकॉन दबाकर सभी लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाइए।
Hello friends myself doctor Satya और Shree Homoeo के इस नए वीडियो में मैं आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज हम आपसे बात करने वाले हैं फेफड़ों को साफ करने का एक बहुत ही अच्छा और नेचुरल तरीका, जिसे आप अपने घर में बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। और आज हम बात करेंगे कि आखिर आपके फेफड़े में ये सब गंदगी कैसे आ जाती है, इसकी वजह से आपको कौन-कौन सी बीमारियाँ हो सकती हैं, जिसके लिए आप इस नुस्खे का प्रयोग कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों, इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं।
क्या आप अपनी हेल्थ प्रॉब्लम से परेशान हैं? तो समय गंवाए बिना बेस्ट होम्योपैथिक Treatment पाने के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएँ।
वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी दोस्तों से कहना चाहूँगी, जो भी हमारे चैनल Shree Homoeo पे पहली बार आए हैं, चैनल को कर लें सब्सक्राइब, बेल आइकॉन को टैप, क्योंकि इस तरह के नॉलेजेबल वीडियोस मैं आपके लिए रोजाना लेकर आती रहती हूँ। दोस्तों, फेफड़े हमारे शरीर के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वाइटल ऑर्गन्स हैं। इसका अर्थ ये है कि आपको सांस लेने के लिए हम जो हवा लेते हैं, इसका एक्सचेंज का प्रोसेस, यानी एक शुद्ध हवा को शरीर के अंदर ले जाना और अशुद्ध हवा को बाहर निकालना, इसका वर्क हमारे lungs यानी फेफड़े करते हैं। और ये फेफड़े जन्म से लेकर मृत्यु तक लगातार कार्य करते रहते हैं। इनके लगातार वर्क करने की वजह से, और चूँकि हम आजकल जिस एटमॉस्फेयर में रह रहे हैं, तो जब हम इनहेल करते हैं तो ऑक्सीजन के साथ साथ कई तरह की मिश्रित गैसें, धूल, धुआँ, बहुत सारा पॉल्यूशन, सब कुछ हम अपने अंदर इनहेल कर लेते हैं। ऐसा करते रहने की वजह से फेफड़े के अंदर काफ़ी गंदगी जमा हो जाती है। ये जो आपका एयर पॉल्यूशन या इम्प्योरिटीज़ हैं, या आप कह सकते हैं अशुद्धियाँ हैं, गंदगी हैं, इनके लगातार धीरे-धीरे करके डिपॉजिट होते रहने की वजह से, जमा होते रहने की वजह से आपके जो फेफड़े हैं, इनकी वर्क कैपेसिटी यानी जो इनकी कार्य करने की क्षमता है, वो धीरे-धीरे करके कम होती जाती है। और कई लोगों को एक उम्र होने के बाद अप्रॉक्स जब आपकी ओल्ड एज आती है फोर्टी टू फिफ्टी के करीब, कई सारी रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स, कई बार तो यंग एज में भी रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स जैसे कि अस्थमा, ब्रोंकाइटिस, आपका कफ कोल्ड की समस्या, एलर्जिक राइनाइटिस की समस्या, ब्रोंक्योटेक्सिस की समस्या, ट्यूबरकुलोसिस की समस्या, बेसिकली जो भी क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीजेस यानी आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम से रिलेटेड जो भी ऑब्स्ट्रक्शंस यानी वहाँ के रुकावट की वजह से आपको प्रॉब्लम्स होती हैं, ये सारी समस्याएँ देखने को मिल सकती हैं। तो हम अगर अपने lungs की कैपेसिटी को बढ़ाना चाहते हैं तो उसके लिए बहुत ही सरल, बहुत ही इफ़ेक्टिव होम रेमेडी यानी घरेलू नुस्खा मैं आपको बताने जा रही हूँ, जिसे आप अपने घर में बना सकते हैं और बच्चे और बड़े सभी लोग इसका सेवन कर सकते हैं। आप इसे हफ़्ते में सिर्फ़ एक बार भी बना के पियेंगे तो ये आपके फेफड़ों को नेचुरली क्लीन करेगा और इस तरह की बीमारियाँ यदि है तो इन्हें ठीक करने में और यदि नहीं है तो आपको इस तरह की प्रॉब्लम्स भविष्य में देखने को ना मिले, उसमें आपको अच्छा मददगार साबित होगा। चलिए बात कर लेते हैं इसके लिए हमें क्या क्या चाहिए। सबसे पहले हमें चाहिए अदरक। अदरक यानी जिंजर, हम सभी के किचन में अदरक मिल जाती है, जिंजर मिल जाता है। अदरक के अंदर बहुत ही बढ़िया होती है एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज, यानी ये सूजन को कम करता है। कहीं पर भी सूजन हो रही हो तो ये सूजन को कम करता है। क्योंकि हमेशा पॉल्यूशन की वजह से, गंदगी की वजह से आपके जो ब्लड वेसल्स वगैरह होती हैं, आपके जो lungs होती हैं, जो आपके एयरवेज होते हैं, वहाँ पे सूजन आ जाती है, इन्फ्लेमेशन आ जाता है और बलगम वगैरह, कफ वगैरह जम जाता है, जिसकी वजह से सांस लेने में तकलीफ होती है। तो यहाँ पे जो जिंजर होता, अदरक होता है, ये आपके इन्फ्लेमेशन को, सूजन को कम करता है और इसके अंदर ये जो सूजन कम करने की प्रॉपर्टी होती है, इसकी वजह से ये बहुत इफ़ेक्टिव है। इसके बाद नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है आपका लेमन, नींबू। नींबू जो होता है वो विटामिन सी युक्त होता है। विटामिन सी की वजह से ये आपकी इम्यूनिटी को बूस्टअप करता है। नेक्स्ट आपका इंग्रेडिएंट है हनी। हनी जो होता है यहाँ पे सूथिंग इफ़ेक्ट, यानी जब आपके गले में बहुत ज़्यादा खरखराहट हो जाती है, बार बार आप कफ थूकते हैं तो देखिए गले में एक रोने सी फीलिंग आने लगती है, एक अजीब सा ऐसे चुभता सा है, तो ये जो सेंसेशन होता है इसको सूदिंग इफ़ेक्ट करता है। यहाँ पे एक परत बना के आपको अच्छा फील करवाता है, वो दर्द को कम करता है। नेक्स्ट आपका इंग्रेडिएंट है मुलेठी। मुलेठी जो होता है वो एक्सपेक्टोरेंट का वर्क करता है, यानी जो भी अंदर जम गया है उसको कफ के थ्रू, आपको खांसी के थ्रू बाहर निकालने में हेल्प करता है। तो जमे हुए कफ को बाहर निकालने में मददगार होता है मुलेठी। तो यहाँ पर हमें एक छोटा सा मुलेठी का टुकड़ा भी चाहिए। नेक्स्ट आपका इंग्रेडिएंट है काली मिर्च। काली मिर्च बहुत ही गर्म तासीर की होती है, तो जो भी आपके शरीर में सूजन हो रहा है, एंटीऑक्सीडेंट की प्रॉपर्टीज हैं, ये सब काली मिर्च के अंदर होती है और ये सब इंग्रेडिएंट मिलके उस जमे हुए कफ को, उस बलगम को निकाल के आपके lungs को क्लीन करने में हेल्प करते हैं। सबसे पहले आपको एक पैन लेना है, चाय बनाने वाला पैन आप ले लीजिए। इसमें आपको 300 ml यानी 300 ml या आप समझ लीजिए एक बड़ा वाला कप पानी इसमें आपको डालना है। इसके बाद इसमें एक छोटा अदरक का टुकड़ा, एक मुलेठी का टुकड़ा, चार काली मिर्च, ये आपको उबालना है। जब इसमें प्रॉपर ये अर्क आ जाए इस पानी में तो थोड़ा सा जब पानी जल जाता है तो आप देखिएगा उसका कलर भी चेंज हो जाता है और प्रॉपर अर्क यानी उसका रस आ जाता है। ये सभी चीज़ें जो हमने ऐड की हैं, अदरक और काली मिर्च और मुलेठी, इन तीनों को आप थोड़ा सा क्रश करके यानी कूट करके ही डालिएगा ताकि अच्छे से आपको इसका अर्क, इसका रस मिल सके। इसके बाद इसको जब ये हल्का गुनगुना रह जाए तब इसे छान लें। इसके बाद इसमें आपको आधा नींबू का रस निचोड़ कर डालना है और दो चम्मच हनी इसमें ऐड कर लें और इसे सिप सिप करके पिएं। अगर हफ्ते में आप सिर्फ एक बार भी इस ड्रिंक का सेवन करते हैं तो आपके lungs हमेशा के लिए जो भी उनमें गंदगी जमी हुई थी ये क्लीन हो जाएंगे। और अगर आपको ये क्रॉनिक समस्याएं हैं lungs से रिलेटेड तो आप डेली बेसिस पे भी इस नुस्खे का, इस काढ़े का सेवन कर सकते हैं, तो आपके lungs को ये क्लीन करने में हेल्प करेगा। और अगर समस्या नहीं है तो वंस इन अ वीक भी सफिशिएंट है ताकि आपके lungs हेल्दी रहें। तो I hope दोस्तों आपको ये जानकारी समझ में आई होगी, अच्छी लगी होगी। और अगर आप इस वीडियो को पसंद करें तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। और इसी तरह का अगर आप चाहते हैं कि मैं आपको और भी जो आपके घर में मौजूद सामान है, घरेलू नुस्खे, अदर सारी प्रॉब्लम्स के लिए अगर आप उनके बारे में भी जानकारी पाना चाहते हैं और चाहते हैं मैं किसी टॉपिक से रिलेटेड वीडियो आपके लिए बनाऊं प्रॉपर इन्फॉर्मेशन के साथ, तो आप यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। अभी कोई कंफ्यूजन हो तो भी आप यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। किसी प्रॉब्लम से परेशान है, प्रॉपर एक सॉल्यूशन लेना चाहते हैं तो आप हमारे लाइव सेशन को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें मैं होम्योपैथिक मेडिसिन से रिलेटेड जानकारी देती हूँ। और इसी तरह हमारे साथ बने रहने के लिए Shree Homoeo चैनल कर लें सब्सक्राइब, बेल आइकॉन टैप। और फिलहाल मुझे दीजिए इजाज़त, मिलते इसी तरह के अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।